जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, इंडियन आर्मी में एक और भर्ती निकल चुकी है और इस समय हम हैं इंडियन आर्मी की Official वेबसाइट पर, जहां पर मैं दोस्तों आपके लिए Official Notification के जरिए इस भर्ती के बारे में डिटेल्स देने वाला हूं। तो ये भर्ती किस स्टेट के लिए है, इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो कब से कब तक हैं और भर्ती कब होनी है, कौन-कौन सी ट्रेड्स के लिए भर्ती है और आपकी जो भी education Q R, physical Q R और मेडिकल क्यू आर है, इस भर्ती से संबंधित जो भी चीज़ें हैं दोस्तों पूरी की पूरी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेड है दोस्तों और आपके काम की है, तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों ये है वो नोटिफिकेशन जिसको मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो भर्ती है इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो 17 जनवरी 2021 से 20 फरवरी 2021 के बीच में आप कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम आपको बता दें कि यहाँ पर कौन-कौन से पदों के लिए भर्ती निकली हुई है। तो ये है दोस्तों वो डिटेल जिसमें आप सभी को ये पता चलेगा कि यहाँ पर कौन-कौन से जो ट्रेड्स हैं उनके लिए भर्ती निकली हुई है। तो सबसे पहले तो सोल्जर जनरल ड्यूटी, इसकी जो एज लिमिट है दोस्तों साढ़े सत्रह से इक्कीस साल है। एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। आपकी हाइट दोस्तों 168 सेंटीमीटर, वेट आपका 50 केजी और चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर होना अनिवार्य है। सोल्जर जनरल ड्यूटी यानी कि जीडी के लिए अप्लाई करने को टेंथ पास होना चाहिए। टेंथ में आपके 45% मार्क्स होना चाहिए और दोस्तों आपके जो ओवरऑल परसेंटेज है वो 33% से कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट भर्ती निकली हुई है यहाँ पे सोल्जर Technical के लिए। तो सोल्जर Technical में आपको अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपकी जो एज लिमिट है साढ़े सत्रह से तेईस साल, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। हाइट आपकी 167 सेंटीमीटर, वेट 50 केजी और चेस्ट आपका 76 सेंटीमीटर होना जरूरी है। सोल्जर Technical की भर्ती को अप्लाई करने के लिए आपकी जो दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो इस प्रकार है। टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट एग्जाम पास होना चाहिए आपको। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और इंग्लिश ये चार सब्जेक्ट होना मैंडेटरी है और 50% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए आपके ट्वेल्थ में। किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में दोस्तों आपके 40% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए। नेक्स्ट भर्ती यहाँ पर निकली हुई है दोस्तों आपकी सोल्जर Tradesman टेंथ पास, ठीक है, और सोल्जर Tradesman एट्थ पास, दोनों के लिए यहाँ पर भर्ती निकली हुई है। तो हम आपके लिए दोनों के बारे में ही बिल्कुल डिटेल में बताने वाले हैं। तो ये है दोस्तों सोल्जर Tradesman टेंथ पास और ये है सोल्जर Tradesman एट्थ पास, ठीक है। दोनों के लिए दोस्तों एज लिमिट आपकी साढ़े सत्रह से तेईस साल होगी। एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ। हाइट आपकी 168 सेंटीमीटर, वेट आपका 48 केजी, चेस्ट आपका 77 76 सेंटीमीटर होना जरूरी है।
क्लास टेंथ आपको सिंपल पास होना चाहिए विद थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स और क्लास एट आपको पास होना चाहिए अगर आप हाउस कीपर और मेस कीपर की ट्रेड के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों सोल्जर Clerk और स्टोर कीपर की भर्ती। एज लिमिट इसकी भी सेम होगी दोस्तों, साढ़े सत्रह से तेईस साल, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ। हाइट आपकी 162 सेंटीमीटर, वेट 50 केजी और चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर होना जरूरी है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको अगर सोल्जर सॉरी सोल्जर Clerk में आपके लिए अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो आप टेन प्लस टू पास होना चाहिए और आपके पास में जो सब्जेक्ट हैं दोस्तों वो इंग्लिश और मैथ आपको इंटरमीडिएट में अनिवार्य है। ओवरऑल परसेंटेज आपकी ट्वेल्थ में सिक्सटी परसेंट और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए। तो आप सोल्जर Clerk के लिए दोस्तों अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों जो वैकेंसीज निकली हुई हैं वो हैं सोल्जर Technical Nursring Assistant, ठीक है। तो ये एनए की वैकेंसीज हैं, इसमें भी अप्लाई करने के लिए आपकी एज लिमिट साढ़े सत्रह से तेईस साल, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ। हाइट आपकी 167 सेंटीमीटर, वेट फिफ्टी फिफ्टी के जी और चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर होना जरूरी है। इंटरमीडिएट पास होना चाहिए, 50 परसेंट मार्क्स होना चाहिए, किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में 40 परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए। और इंटरमीडिएट में दोस्तों आपके पास में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश ये चार सब्जेक्ट होना अनिवार्य है, तभी आप सोल्जर एनए के लिए यानी कि Nursring Assistant के लिए अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद मैं आपको बता दूं दोस्तों यहाँ पर आपका जो फिटनेस है, फिजिकल फिटनेस, तो फिजिकल फिटनेस की अगर हम बात करें दोस्तों तो आप देख सकते हैं 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी, जिसके लिए आपको दो ग्रुप अलॉट किए जाएंगे। अगर आप अपने रनिंग को 5 मिनट 30 सेकंड के अंदर पास करते हैं तो आप ग्रुप वन में आएंगे और ग्रुप वन के लिए आपको 60 मार्क्स दिए जाएंगे। पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड के बीच में अगर आप रनिंग को पास करते हैं तो आपको ग्रुप सेकंड अलॉट किया जाएगा और आपको 48 नंबर दिए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो आपकी बीम होंगी, अगर आप 10 बीम लगाएंगे तो 40 नंबर, 9 बीम लगाएंगे तो आपको 30 नंबर, सॉरी 33 नंबर, 8 बीम में अगर आप लगाएंगे तो आपको 27 नंबर, 7 में 21 और 6 बीम अगर आप लगाते हैं तो आपको 16 नंबर दिए जाएंगे। उसके बाद में नाइन फीट डिच और जिगजैग बैलेंस आपको नीड टू क्वालिफाई करना है, इसके लिए आपको कोई भी मार्क्स नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों अभी समय आ गया है कि हम आपको बता दें कि ये जो भर्ती है वो कब है और इस भर्ती की जो कौन से एआरओ के अंडर में निकली हुई है, ठीक है। तो पूरी जानकारी दोस्तों आपको देंगे, आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है। तो उससे पहले हम आपको ये बता दें कि यहाँ पर जो भर्ती है दोस्तों वो 5 मार्च 2021 से 24 मार्च 2021 के बीच में है, ठीक है। और ये जो भर्ती है वो आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस कोल्हापुर की तरफ से निकाली गई है। उसके बाद दोस्तों हम आपको बता दें कि ये जो भर्ती है इसमें आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हम आपको बता चुके हैं 17 जनवरी से 20 फरवरी 2021 के बीच में होंगे। और ये भर्ती कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के लिए है वो आप बता देते हैं आपके लिए। Army recruiting rally will be held at Shivaji University Kolhapur. तो सबसे पहले तो ये भर्ती होनी है दोस्तों शिवाजी यूनिवर्सिटी कोल्हापुर में। और इस भर्ती में दोस्तों Kolhapur, Solapur, Satara, Sangli, Ratnagiri and Sindhudurg district of Maharashtra state के, महाराष्ट्र स्टेट के ये डिस्ट्रिक्ट्स हैं दोस्तों। कोल्हापुर है, सोलापुर है, सतारा है, सांगली है, रत्नागिरी है एंड सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्ट। इन डिस्ट्रिक्ट्स के जो बच्चे हैं वो इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। और उसके बाद में दोस्तों North Goa, South Goa of Goa state, मतलब नॉर्थ और साउथ गोवा के जो बच्चे होंगे वो भी इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। आपके जो दोस्तों ईमेल सॉरी एडमिट कार्ड है वो 24 फरवरी 2021 से 2 मार्च 2021 के बीच में आप अपने इंडियन आर्मी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर लॉगिन करके आप अपने ईमेल आईडी के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, मतलब एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो यही थी दोस्तों आज की वीडियो। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। एक बार आपको मैं ये और बता देना चाहता हूँ कि ये जो भर्ती है दोस्तों उसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपके दोस्तों साढ़े सॉरी सत्रह जनवरी 2021 से 20 फरवरी 2021 के बीच में होंगे। भर्ती का प्लेस है शिवाजी यूनिवर्सिटी कोल्हापुर। और दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ आपको और भी बता दें कि अगर आप जूनियर कमीशन ऑफिसर यानी कि जे सी ओ आर टी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए भी यहाँ पर दोस्तों वैकेंसीज निकली हैं। आप देख सकते हैं for eligible candidates of Maharashtra, Gujarat and Goa, मतलब महाराष्ट्र, गुजरात और गोवा के अगर बच्चे हैं, कैंडिडेट्स हैं जो कि जूनियर कमीशन ऑफिसर जे सी ओ आर टी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।